Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट टू और इसमें हम uh, इसको ख़त्म करेंगे। तो पिछली वीडियो में हमने uh, यहाँ तक देखा था, तो ये लाइन से हमको शुरू करना था। तो यहाँ तक अगर आपने अभी अभी वीडियो देखा है तो आपको याद रहेगा, और डायरेक्टली अगर सेकंड पार्ट पे अगर आ रहे हो तो मैं रिक्वेस्ट करूँ कि पहले फर्स्ट पार्ट आप देखिए, तब आपको जल्दी से समझ में आएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि यहाँ पे एक तरफ तो इशारा मिल गया था अनिल भैया से कि शायद से अब हम उसका आए दिन प्रयोग कर सकेंगे। मतलब उस गाड़ी का, इम्पाला गाड़ी का ये लोग को ऐसा लगने लगा यहाँ तक कि अब हम उसका यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे देखिए क्या क्या हुआ था कि लेखक के पिता ने ड्राइवर को बुलाकर लॉग बुक के बारे में पूछा था, फिर एंट्री करते हो क्या नहीं करते हो ये भी पूछा था। तो उसने और कितनी किलोमीटर इन्होंने गाड़ी चलाई थी ये भी बात पूछा था। तो ड्राइवर ने बताया था कि हाँ वो एंट्री भी करता है और वो चौदह किलोमीटर ये लोग ने गाड़ी चलाया था। तो उसके बाद फिर उनके पिता ने ये हिदायत दी थी, सलाह दी उसको कि उसमें लिख दो लॉग बुक में कि चौदह किलोमीटर जो है वो अपने पर्सनल उपयोग के लिए, जो मैंने आपको बताया था पिछली बार कि पर्सनल यूज़ के लिए उन्होंने यूज़ किया था, लिखा था। फिर उसके बाद हमको देखना था। तो चलिए शुरू करते हैं। तब भी उनकी बात हमारी समझ में नहीं आई। फिर उन्होंने अम्मा को बुलाने के लिए कहा। तो उन्होंने फिर बोला कि माँ को बुलाइए। अम्मा जी के आने पर बोले, तो लेखक के पिता ने, लाल बहादुर शास्त्री ने अपनी पत्नी के आने के बाद बोले, सहाय साहब से कहना कि सहाय साहब से बोल देना साठ पैसे प्रति किलोमीटर के हिसाब से पैसे जमा करवा दें। मतलब एक किलोमीटर का साठ पैसा, ये आज के ज़माने में आपको बहुत कम लगेगा, लेकिन उस ज़माने में बहुत ही ज़्यादा था। तो साठ पैसे के हिसाब से इन्होंने जो चौदह किलोमीटर गाड़ी को चलाया है उसके हिसाब से जो भी पैसा बनता है वो आप सहाय साहब को दे देना, हमारा पैसा उनको दे देना। हमारा जो पर्सनल जो सेविंग पैसा होगा या पर्सनल जो कमाया हुआ पैसा होगा वो वो आप दे देना। तो अब समझिए कि यहाँ से ये समझ में आ रहा है कि उन्होंने अपना पैसा सहाय साहब को देने को कहा। इतना जो उनका कहना था, इतनी बातें जब लेखक को समझ में आई कि हम और अनिल भैया वहाँ रुक नहीं सके, हम रुक नहीं पाए। जो रुलाई छूटी तो वह कमरे में भागकर पहुंचने के बाद भी काफ़ी देर तक बंद नहीं हुई। तो उन दोनों में दोनों रोने लगे और वो रुलाई इतनी ज़्यादा हो गई कि कमरे, क्या लिखा कि भागकर पहुंचने के बाद भी काफ़ी देर तक उनकी जो रुलाई है, रोने का रोना जो था वो बंद नहीं हुआ। दोनों ही जन देर तक फूट फूट कर रोने रोते रहे। तो ऐसा क्या हो रहा है कि वो रो रहे हैं? तो उनको यही समझ में आ गया कि अब शायद से ये जो गाड़ी है वो हमको चलाने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर हम चलाएंगे तो उसका जो भी पैसा होगा वो अपना पर्सनल पैसा जाएगा, जिसकी वजह से उनको ठेस पहुंचा है। तो वो लोग रोने लगे।
फिर देखिए कि आपसे यह बात शान के तहत नहीं कर पा रहा, इसलिए कि ये बातें अब हमारे लिए आदर्श बन गई हैं। तो ये रोना भी आप समझिए कि जो हिसाब से ये लोग बता रहे हैं, या ऐसा आप समझ रहे हो कि हाँ शायद से इनको ठेस पहुंच गया कि हमारा पैसा जा रहा है इसलिए रो रहे हैं, अगर ये बात भी है तो राइटर ये कह रहा है कि आप इसको बहुत शान की बात मत समझिए, मतलब तारीफ़ों के लिए हमने ये किया है ऐसा नहीं समझिए, क्योंकि अब ये जो बातें हैं, जो छोटी छोटी बातें हैं, आज के जीवन में लेखक कहता है कि वो हमारे लिए एक आदर्श बन गई हैं। मतलब अब जिस चीज़ का पालन हम कभी नहीं करते थे, आज हम उसी चीज़ को लोगों को सिखाते हैं, उसी को हम मानते हैं। फिर देखिए सक्रिय राजनीति में आने के आने पर, तो जब बैंक की नौकरी छोड़ने के बाद जब वो राजनीति में आए तो सरकारी पद पाने के बाद क्या उसका दुरुपयोग करने की हिम्मत मुझ में हो सकती है? तो एक सवाल है कि जब राजनीति में वो आए तो सरकारी जब पद मिला, एक गवर्नमेंट का जब पोस्ट मिला कोई मंत्री का, तो क्या उसका दुरुपयोग करना, उसका गैर फायदा उठाना क्या हमारे लिए मतलब उसमें हम हिम्मत कर पाते थे? मतलब ऐसी क्या हिम्मत लेखक में आ सकती है? आप ही सोचें, आप खुद सोचें कि नहीं आ सकती, क्योंकि हमने कुछ अच्छे आदर्श सीखे हैं, हमने कुछ अच्छे आचरण सीखे अपने पिताजी से। तो आप ही सोचें। फिर यहाँ पे आगे क्या लिखा है कि मेरे बच्चे कहते हैं, और राइटर अपने बच्चों के बारे में बोल रहा है कि मेरे बच्चे कहते हैं कि पापा आप हमें साइकिल से भेजते हैं, मतलब आप हमें साइकिल से भेजते हैं कहाँ पे, स्कूल में। पानी बरसने पर रिक्शे से स्कूल भेजते हैं, और जब पानी बरसता है तो आप साइकिल के बजाय रिक्शा से भेज देते हैं। पर कितने ही दूसरे लोगों के लड़के सरकारी गाड़ी से आते हैं। पर राइटर को बच्चे ये बता रहे हैं कि कितने और भी हमारे क्लास के जो बच्चे हैं, स्कूल के जो बच्चे हैं, वो सरकारी गाड़ी से आते हैं जो उनको सरकार ने दी है। लेकिन राइटर अपने बच्चों को साइकिल से और अगर पानी बरसता है तो रिक्शे से भेजते हैं। वे छोटे हैं, तो राइटर कहते हैं कि वो वे छोटे हैं, उन्हें कलेजा चीर कर नहीं बता सकता। मैं उनको अपना कलेजा, अपना छाती चीर कर मैं अपने गहराइयों में जो बसा है मेरा आदर्श, मेरा संस्कार, वो नहीं दिखा पाऊंगा अभी, वो उस लायक नहीं है, इतना समझदार नहीं है। समझाने की कोशिश करता हूँ, तो उनको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, जानता हूँ ये चीज़ मुझे, मैं जानता हूँ मेरा यह समझाना कितना कठिन है, मेरा ये समझाना बहुत मुश्किल है कि वो समझ नहीं पाएंगे। फिर भी समय होने पर कभी कभी अपनी गाड़ी से छोड़ देता हूँ। फिर भी मैं क्या करता हूँ, कभी मुझे वक्त मिलता है तो अपनी जो गाड़ी है उस गाड़ी से मैं उन्हें बच्चों को स्कूल छोड़ देता हूँ। अपना सरकारी ओहदा छोड़कर आया हूँ। अब राइटर थोड़ा सा बदलाव बता रहे हैं अपने जीवन में कि राइटर जब राजनीति में जुड़े थे तो एक ऐसा वक्त भी आया था कि उनको अपनी पार्टी छोड़नी पड़ी थी, इस्तीफा देना पड़ा था। तो अब ये वहाँ की बातें आप समझिए कि बीच में उनके जीवन में ऐसा आया था कि उन्होंने अपना पद छोड़ा था, फिर वो वापस से दूसरे पद पे, दूसरे सरकार में वो ज्वाइन भी किए हैं। यहाँ पे फ़िलहाल ब्रेक जो हुआ था वो देखिए।
कि अपना सरकारी ओहदा छोड़कर आया हूँ, मैं अपना पद छोड़कर आया हूँ और आपके साथ यह सब फिर जिक्र कर तनिक ताज़ा और नया महसूस करना चाहता हूँ। तो राइटर कहते हैं कि मैं अपना सरकारी जो ओहदा है, पोजीशन जो है, वो छोड़ कर आया हूँ और फिर उसके बाद मैं आपके साथ चर्चा करना चाहता हूँ। फिर जिक्र तनिक मतलब थोड़ा सा, मतलब जिक्र करके थोड़ा सा मैं ताज़ा, फ्रेश और नया महसूस करना चाहता हूँ। मतलब मैं सरकारी पद छोड़ा तो मैं थोड़ा थोड़ा सा मैं फ्रेश होना चाहता हूँ, डिस्ट्रेस से हटना चाहता हूँ। कोशिश करता हूँ, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि नींव, फाउंडेशन जो बेस होता है, नींव को पुनः फिर से संजो संजोना संवारना, उसको संजोना, सजाना, संवारना, मतलब जो भी आदर्श हमें अपने विरासत से, हमें पिताजी से मिले हैं, उसे नींव, उसको, उसका जो फाउंडेशन है उसको संवारना, उसको सही से संभाले रखना कि मेरे मन का जो महल है आज के इस तूफानी झंझावात में खड़ा रह सके। मतलब राइटर ये कहते हैं कि मैं कोशिश करता रहता हूँ या कोशिश करता हूँ कि नींव को, जो मेरा फाउंडेशन है, जो मेरे आदर्शों का जो बेस है, उसको सजाऊं संवारूं, मतलब उसे मैं संभाल कर रखूं कि मेरे जो मन का जो महल है, मतलब मेरे जो आदर्शों का जो महल है, वो आज के इस तूफानी झंझावात में, मतलब आज का जो युग है, जो अंधड़ है, अंधकार से भरा हुआ है, उपद्रव वाला जो युग है, उसमें मेरा वो महल खड़ा रह सके। मतलब मेरा आदर्श जो है वो मुझसे छूट ना जाए, क्योंकि मैं अपने पिता से जो आदर्श को पाया हूँ वो मैं खोना नहीं चाहता। आगे क्या लिखा है कि याद आते हैं बचपन के वे हसीन दिन, वे पल, मतलब वो अच्छे अच्छे दिन। राइटर कहता है कि मुझे याद आते हैं, वो वक्त याद आता है जो मैंने बाबूजी के साथ बिताए थे, जो अपने, जो उसने अपने पिताजी के साथ बिताए थे। वे अपना व्यक्तिगत काम मुझे सौंप देते थे। वे अपना व्यक्तिगत काम, व्यक्तिगत मतलब पर्सनल काम, मतलब उनका कोई अगर ऑफिस का काम है, छोटा मोटा काम जो राइटर कर सकता है, तो ऐसा काम भी वो क्या करते थे, कभी कभी राइटर को सौंप देते थे, उसके हवाले कर देते थे कि ये वाला काम तो ज़रा करके देखा। वो कुछ टीचिंग हो सकता है बच्चों। और मैं कैसा, और मैं कैसा गर्व अनुभव करता था, मैं भी गर्व अनुभव करता था कि अरे वाह, मुझे ऐसे ऐसे काम बाबू दे, बाबूजी दे रहे हैं, मतलब मैं कुछ उनके लायक हो गया हूँ। तो उसको सोचकर लेखक को गर्व होता था। एक होड़ थी। फिर एक चीज़ और है कि हम दो बच्चों में, खास करके अभी फ़िलहाल के लिए, कि अनिल और सुनील में, कि एक होड़ थी, हम दोनों में एक कंपटीशन थी कि जो हम भाइयों में लगी रहती थी, जो हमेशा लगी रहती थी कि कैसी, कि किसे कितना काम दिया जाता है, मतलब कौन होनहार है और किसे कितना काम ज़्यादा दिया जाता है, ये उस पर कंपटीशन में समझ में आता था। और कौन उसे कितनी सफाई से करता है और वो दिया गया काम कौन कितनी अच्छी तरह करता है, ये सबको लेके किसको कितना काम मिल रहा है और कौन उस काम को कितनी अच्छी से निभा रहा है, इसको लेकर उनके बीच में एक कंपटीशन रहता था। एक दिन बोले बाबूजी, एक दिन बोले कि सुनील, मेरी अलमारी काफ़ी बेतरतीब हो रही है, मेरी जो अलमारी है, मेरा जो कबर्ट है वो बेतरतीब हो रहा है, मतलब बिखरा हुआ है, वो मतलब ठीक से ढंग से नहीं है, उसके अंदर के सामान यहाँ वहाँ बिखरे हुए हैं। तुम उसे ठीक कर दो, तो तुम उसे ठीक कर दो और कमरा भी ठीक कर देना, और साथ ही साथ मेरा जो कमरा है वो भी ठीक कर देना।
आ, मैंने स्कूल से लौटकर वह सब कर डाला। तो राइटर कहते हैं जब मैं स्कूल से लौटा तो बाबूजी के बताए अनुसार मैंने कबर्ड को भी सही कर दिया और उनका कमरा भी सही कर दिया। दूसरे दिन मैं स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा था, मतलब स्कूल जाने के लिए मैं तैयार हो रहा था कि बाबूजी ने मुझे बुलाया। तो बाबूजी ने मुझे बुलाया, पूछा, सब आसान है बच्चों, पूछा तुमने सब कुछ बहुत ठीक कर दिया, मतलब मैंने जो काम दिया था तुमने उसमें सब कुछ काम बहुत अच्छे से किया, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत खुश हूँ। पर वे मेरे कुर्ते कहाँ हैं, मतलब मैंने वहाँ पे कुर्ते भी रखे थे, वो कुर्ते हैं कहाँ, एक सवाल पूछा। आ, मैं बोला, तो राइटर कहते हैं मैंने कहा कि वे कुर्ते भला, मतलब उसे आप किस तरीके तर, किस एंगल से आप कुर्ता बोलोगे, तो कोई वे कुर्ते भला, कोई यहाँ से फट रहा था, कोई वहाँ से, मतलब वो इधर उधर फटे मुझे दिखाई दे रहे थे, मुझे तो नहीं लग रहा वो कोई कुर्ता है। वे सब मैंने अम्मा को दे दिए हैं, मैंने सब अम्मा को दे दिए हैं। मुझे लगा कि ये कमरे में और इस कबट में उसकी जगह नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो हर तरफ फट चुके थे। तो राइटर ने बोला कि इसलिए मैंने उसे अम्मा को दे दिया। उन्होंने पूछा ये कौन सा महीना चल रहा है, मतलब ये कौन सा महीना चल रहा है। तो मैंने जवाब दिया कि अक्टूबर का अंतिम सप्ताह है, मतलब ये अक्टूबर चल रहा है और लास्ट वीक चल रहा है उसका। उन्होंने आगे जोड़ा, फिर उन्होंने हिसाब लगाया और बोला कि अब नवंबर आएगा, मतलब अक्टूबर है, आखिरी वीक है, तो अब इसके बाद नवंबर आएगा, नवंबर जाड़े के दिन होंगे, मतलब थोड़े ठंडी के दिन होंगे, तब ये सब काम आएंगे। मतलब ये जो कुर्ते के बारे में है उसके ऊपर इशारा किया और बोला अब ये सब हमें उसी वक्त काम आएंगे। ऊपर से कोट पहन लूँगा ना, तो ऊपर से मैं कोट अगर पहन लूँगा तो अंदर अगर वो थोड़े बहुत कुर्ते फटे भी रहेंगे तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा। मैं देखता रह गया, मैं ये बातें सुनकर मैं चौंककर नहीं रह गया कि ये बाबूजी ने क्या बोल दिया कि फटा वटा जो कपड़ा है वो भी पहनेंगे। आ, मैं समझ नहीं पा रहा था क्या कह रहे हैं बाबूजी। मतलब फिर सवाल किया कि आप क्या बोल रहे हो बाबूजी, ये आप कैसी बात कर रहे हो कि आप फटा वटा कपड़ा पहनोगे। वे कहते जा रहे थे और वो बोलते चले जा रहे थे, ये ये सब खादी के कपड़े हैं, ये सब जो कपड़े आप देख रहे हो कुर्ते उर्ते, ये सब खादी के कपड़े हैं, मतलब हाथ से बनाने वाले वस्त्र हैं, बड़ी मेहनत से बनाए हैं बीनने वालों ने। तो जो भी इसे बीन के बनाया है खादी के कपड़े बहुत मेहनत से बनाए होंगे। इसका एक एक सूत, एक एक जो धागा है काम आना चाहिए, हमें कुछ ना कुछ उसका काम लेना चाहिए। ये बात लाल बहादुर शास्त्री सोचते थे। बड़ी बात है बच्चों ऐसा सोचना। यही नहीं मुझे याद है, इतना ही नहीं मुझे याद है, मैंने बाबूजी के कपड़े की तरफ ध्यान देना शुरू कर दिया था। आ, मैंने अपने बाबूजी के कपड़े की तरफ फिर ध्यान देना शुरू किया, क्या पहनते हैं, किस किफ़ायत से रहते हैं, मतलब किफ़ायत मतलब क्या कम क्या ज़्यादा करके वो रहते हैं। मैंने देखा था एक बार उन्होंने अम्मा को फटा हुआ कुर्ता देते हुए कहा था, इनके रुमाल बना दो। तो मैं एक चीज़ और जानता हूँ कि एक बार, अभी मुझे समझ में आने लगा कि एक बार मैंने देखा था कि वे अम्मा को फटा हुआ कुर्ता देकर कहा कि इनका रुमाल बना दो, हैंकरचीफ बना दो। बाबूजी तो आप समझिए कि वो वेस्ट करना नहीं चाहते थे।
बाबूजी का एक तरीका था जो अपने आप आकर्षित करता था। मतलब बाबूजी का एक ऐसा बिहेवियर था जो अपने आप ही किसी को इम्प्रेस कर देता था, आकर्षित कर लेता था, अट्रैक्ट कर लेता था। वे अगर सीधे से कहते, सुनील तुम्हें खादी से प्यार करना चाहिए, तो अगर वो सीधे से बोलते ना कि सुनील तुम्हें खादी से प्यार करना चाहिए, तो शायद वह बात कभी भी मेरे मन में घर नहीं करती। तो अगर अगर सुनील को लाल बहादुर शास्त्री बोलते कि सुनील तुम खादी का उपयोग किया करो, तो सुनील ये कहते, लेखक ये कहते कि शायद से फिर मैं इतना तवज्जो नहीं देता था। लेकिन ये जो अभी हालात देखा कि फटे होने के बाद उन्होंने बोला कि मैं इसे पहनूंगा, उसके ऊपर कुर्ता पहन लूँगा, सॉरी कोट पहन लूँगा, और फिर किसी टाइम में उन्होंने रुमाल बनाने का बोला था और ये भी बोला था कि इसे बिनने का जो काम है बहुत मेहनत से होता है। तो इतना एग्जाम्पल दे, देने के बाद सुनील को ये समझ में आ गया, लेखक को समझ में आया कि हाँ सच में खादी से प्यार करना चाहिए। तो यही लेखक कहते हैं कि वे अगर सीधे से कहते सुनील तुम्हें खादी से प्यार करना चाहिए, तो शायद वह बात कभी भी मेरे मन में घर नहीं करती, मतलब मैं कभी उस बात को मैं अपने दिल में रख नहीं पाता। पर बात कहने के साथ साथ उनके अपने व्यक्तित्व का आकर्षण था, मतलब बात तो कहते हैं लेकिन वो उनका जो पर्सनैलिटी है वो एक अट्रैक्टिव था, मतलब उनसे बात करके उनके एग्जाम्पल्स को, उनके हाव भाव को, उनके रहन सहन को देख के लोग अट्रैक्ट हो जाते थे उनके भी पर्सनैलिटी को, व्यक्तिमत्व को देख के, जो अपने में सामने वाले को बांध लेता था, तो सामने वाला उनसे अट्रैक्ट होता था और जुड़ जाता था उनसे। वह स्वतः और वो खुद भी क्या करते हैं कि उन पर अपना सब कुछ निछावर करने को उतारू पर उतारू हो जाते थे। और जब उनके संगत में उनका कोई दोस्त हो जाता था या उनका कोई पहचान का होता या कोई दुखी होता था, तो वो अपना सब कुछ उनके ऊपर निछावर करने को भी तैयार हो जाते थे लाल बहादुर शास्त्री। चलिए आगे देखते हैं कि अम्मा बताती हैं, फिर राइटर कहते हैं कि माँ एक बात बताती हैं कि हमारी शादी में चढ़ावे के नाम पर सिर्फ पाँच ग्राम सोने के सोने के गहने आए थे। तो चढ़ावे का मतलब है कि दुल्हन को डाल में दिए जाने वाले गहने, तो वधू मतलब दुल्हन और डाल में मतलब दूल्हे की तरफ से जो दूल्हे दुल्हन के लिए गहने आते हैं उसको बोलते हैं। तो लेखक की माँ ने बोला कि हमारी शादी में चढ़ावे का के नाम पर सिर्फ पाँच ग्राम पाँच ग्राम सोने के गहने आए थे। लेकिन जब हम विदा होकर रामनगर आए, मतलब जब उनका विदाई हुआ अपने माँ के घर से ससुराल की तरफ, राइटर के पिता के तरफ, तो वहाँ उन्हें मुंह दिखाई, तो दुल्हन का मुंह देखने का जो रस्म होता है जिसके बदले भी कुछ ना कुछ पैसे, पैसे या उपहार दिए जाते हैं, तो मुंह दिखाई में गहने मिले, तो उसमें भी गहने मिले। तो पाँच ग्राम एक तरफ मिला था जो दूल्हे की तरफ से गया था, और एक मुंह दिखाई में मिला था डाल में चढ़ावे में। सभी नाते रिश्ते वालों ने कुछ ना कुछ दिया था, तो सब लोगों ने कुछ ना कुछ तो दिया था। फिर जिन दिनों हम लोग बहादुरगंज के मकान में आए, फिर ये आपको समझना है कि बहादुरगंज के मकान में जिस दिन लेखक के पिता और उनकी माँ आए थे, उन्हीं दिनों, उसी दिन की बात है।
तुम्हारे बाबूजी के चाचा जी को कोई घाटा लगा था। तो उनके जो उनके बाबूजी के चाचा जी, बाबू मतलब लाल बहादुर शास्त्री के जो चाचा थे उनको कुछ नुकसान हुआ था। किसी तरह से बाकी का रुपए देने की ज़िम्मेदारी हम हम पर आ पड़ी। तो कुछ वजह हुई और फिर उसकी जो बाकी के जो पैसे होते हैं, रुपए जो होते हैं, उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इनके ऊपर आ गई, लेखक के पिता के ऊपर। बात क्या थी, उसकी ठीक से जानकारी लेने की ज़रूरत हमने नहीं सोची। तो क्या बात हुई, ऐसा क्या हुआ, क्यों हमको देना पड़ रहा है, इतना क्यों उतना क्यों, ऐसा कुछ भी उन्होंने ठीक से जानकारी लेने की ज़रूरत उन्होंने नहीं समझा और न ही इसके बारे में कभी कुछ पूछताछ की। और हमने पूछा भी नहीं कि जो हमको पैसा देना है वो क्यों देना है, क्यों हमें इतना देना है, क्यों उतना नहीं देना है, ये सारी चीज़। एक दिन तुम्हारे बाबूजी ने दुनिया की मुसीबतों और मनुष्य की मजबूरियों को समझाते हुए जब हमसे गहनों की मांग की तो क्षण भर के लिए हमें कुछ वैसा लगा और कुछ वैसा लगा, हमको थोड़ा अच्छा नहीं लगा और गहना देने में तनिक हिचकिचाहट महसूस हुई। और थोड़ा सा हिचकिचाहट भी, थोड़ा सा तनिक मतलब ज़रा सा हिचकिचाहट हुआ कि कैसे दे दूँ मैं गहना। तो उनकी माँ ये बोली कि एक दिन उनके पिताजी ने, लेखक के पिताजी ने दुनिया की जो मुसीबतें हैं और मनुष्य की जो मजबूरियां हैं ये सब समझाया उनको और फिर बोला कि आपके पास जो गहने हैं आप उसे प्लीज़ हमें दे दीजिए। तो कुछ अजीब लगा राइटर की माँ को और उनको थोड़ा सा हिचकिचाहट भी हुआ। पर वो कोई कहते हैं कि पर सॉरी कहती हैं कि पर यह सोचा कि उनकी प्रसन्नता में हमारी खुशी है। तो लेखक की माँ ये कहती हैं कि फिर हमने सोचा कि उनकी प्रसन्नता में, मतलब लाल बहादुर शास्त्री की खुशी में, मतलब अपने पति के खुशी में हमारी खुशी है, ये उन्होंने सोचा। हमने गहने दे दिए, हमने फिर आगे कुछ सोचा नहीं और हमने उसे उन्हें गहने दे दिए। केवल टीका, नथुनी और बिछिया, ये आप याद रखिए, ये एक गहने के अलग अलग हैं। तो आप अपने घर में ही पूछ लेंगे कि ये कैसा है तो आपको एग्जाम्पल भी मिल जाएगा। तो टीका, नथुनी और बिछिया रख लिए थे, ये इतना हमने रख लिया गहनों में और बाकी सब दे दिया। और वो क्यों रखे थे? वे हमारे सुहाग वाले गहने थे, मतलब सुहागिन दर्शाने वाले, सुहागिन होने की जो निशानी होती है इन चीज़ों से होती है, तो वो ज़रूरी था सुहागिन के लिए। तो वो हमने रख के बाकी जितने गहने हमारे पास थे सब हमने दे दिए। उस दिन तो उन्होंने कुछ नहीं कहा, तो उस दिन तो गहने लेके वो चले गए, कुछ बोले नहीं। पर दूसरे दिन वे अपनी पीड़ा न रोक सके। लेकिन दूसरे दिन जो उनके दिक, दिल में जो तकलीफ, जो दुख हुआ अपने पत्नी से ये सब लेने का, वो रोक नहीं सके। वो कहने लगे, तुम जब मिर्ज़ापुर जाओगे, तो ये भी जगह आप याद रखिए कि जब तुम मिर्ज़ापुर जाओगी और लोग गहनों के संबंध में पूछेंगे तो क्या कहोगी। मतलब जब तुम मिर्ज़ापुर जाओगी, आप ये याद रखिए सिर्फ, तो वहाँ पे तो जाहिर सी बात है आपके बदन में जब गहने नहीं होंगे तो लोग पूछ सकते हैं कि ये गहने कहाँ हैं तुम्हारे, तो आप बोलोगे क्या वहाँ पे। तो चलिए आगे देखते हैं।
तो हम मुस्कुराए। तो लेखक की माँ ने बोला कि हमने, हम मुस्कुराए और कहा, उसके लिए आप चिंता ना करें, आप बेफिक्र रहिए कि हम क्या कारण बताएंगे। हमने बहाना सोच लिया है, हमने एक बहाना भी सोच लिया कि हमसे कोई पूछेगा जब हम मिर्ज़ापुर जाएंगे तो हमें क्या बोलना है कि गहना क्यों नहीं है। हम कह देंगे कि गांधी जी के कहने के अनुसार हमने गहने पहनने छोड़ दिए। तो गांधी जी के सिद्धांतों के अनुसार समझिए कि हमने गहने पहनने छोड़ दिए हैं। इस पर कोई भी शंका नहीं करेगा और कोई शक भी नहीं करेगा कि हाँ ये बहाना है, उनको सबको सच लगेगा। तुम्हारे बाबू जी तनिक देर चुप रहे। ये सुनने के बाद उनकी माँ कहती हैं कि तुम्हारे जो बाबूजी हैं वो थोड़ी देर चुप रहे, फिर बोले, तुम्हें यहाँ बहुत तकलीफ़ है, मतलब तुम मेरे साथ हो और तुम्हें बहुत तकलीफ़ है, इसे मैं अच्छी तरह समझता हूँ। मैं समझता हूँ तुम्हें बहुत मेरे साथ तकलीफ़ हो रही है। तुम्हारा विवाह बहुत अच्छे सुखी परिवार में हो सकता था और तुम्हारी जो शादी है मुझसे न होकर किसी अच्छे घर में और एक सुखी परिवार में भी हो सकती थी, लेकिन अब जैसा है वैसा है। लेकिन अब क्या करूं, जैसा है वैसा है, मतलब तुम्हें किसी तरह एडजस्ट करना पड़ेगा। मैं, मुझे खुद दुख हो रहा है। तुम्हें आराम देना तो दूर रहा, मतलब मैं तो आराम देना चाहता था, ये तो बहुत दूर हो गया, ये तो बड़ी दूर की बात है। तुम्हारे बदन के भी सारे गहने उतरवा लिए, मैंने तुम्हारे बदन के सारे गहने उतरवा दिए। जहाँ पे मैंने सोचा था कि आप, तुम्हें मैं आराम दूंगा, वो तो बहुत दूर की बात हो गई। मैंने तुम्हारे बदन के जो गहने भी थे जो तुम्हें मिले थे उपहार के तौर पे, मैंने वो भी तुमसे उतरवा लिए। फिर राइटर की माँ कहती कि हम बोली, पर जो असल गहना है वह तो है। तो ये देखिए कितनी बड़ी बात है। उन, उनकी माँ ने बोला कि लेकिन जो मेरा असली गहना है, मतलब आप मेरे पति, कम से कम वो तो है मेरे पास, हमें बस वही चाहिए, हमें और कोई गहना नहीं चाहिए। आप उन गहनों की चिंता ना करें, जो गहने मैंने आपको दे दिए हैं उसकी चिंता आप ना करें, समय आ जाने पर फिर बन जाएंगे। बड़ी उच्च विचार होती है बच्चों कि जब वक्त आएगा तो ये तो फिर से बन जाएंगे। सदा ऐसे ही दिन थोड़ी थोड़े रहेंगे, ऐसे ही दिन थोड़ी रहेंगे जैसा आज का परिस्थिति है। दुख सुख तो सदा ही लगा रहता है, तो दुख और सुख तो जीवन में सदा ही लगा रहता है। तो ये सब विचार आज के ज़माने में बहुत ज़रूरी है। चलिए ख़त्म होता है। इसे लिया गया था लाल बहादुर शास्त्री मेरे बापूजी इस बुक से। तो चलिए यहाँ पे ये पाठ ख़त्म होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you very much.